हिंदी दिवस पर मेरे द्वारा ये एक कविता लिखी गई जिसका शेशक है आओ हिंदी बचाएं इसके बारे में इतना करना चाहूँगा कि हिंदी भाषा का हमारी संस्कृति से विलॉप्त होना हमारी संस्कृति का विलॉप्त होना है आज हमारी भाशा बस हिंदी दिवस तक सिम्टी रह गई है हमारे सब भी उच्छे शिक्षा के कोर्से इंग्लिस भाशा में बने हैं जो ब इंग्लिस बोलने वालों को दी जा रही है हिंदी बोलने वालों को ग्रामीड और अनपड़ा लिखा कहा जा रहा है एसे में हिंदू विध्यारती हिंदू राष्ट का एक सजग नागरिक होने के नाते राष्ट को अगह करती भी मेरी एक कविता कि मेथली मुंशी रामदारी की जो बाषा दीवानी थी पंत निरालाच चंदर बर्दाई जी की जो हमों जुवानी थी जिश बाशा को बोल हम विश्व गुरू कहलाते थे उस हिंदी को बोल हम खुद को गुरो शाली पाते थे यह केवल बाशा नहीं अब इमान है हिंदुस्तान का अब समय आया है बाशा का कल्यूग आया है चुनोती देते हमें भारत मा बचालो मेरे बिमान को मा ने सपना देखा पुरा विश्व हिंदी मैं हो जब आज की युवाओं को यूट्यूब वाट्सप करते पाता हूँ एक लाइन हिंदी की लिखने में सो गलतिया पाता हूँ बाशा की तर्ज पर ग्यान की तुलना पाता हूँ हिंदी हिंदी बचाओ ताना साहो नो कर साहो क्यों बूल गए तूँ अब तो संसद बवन भी इंगलिस में बात करता है सरकारी विश्व विद्याले से लेकर दप्तरों तक इंगलिस है मुझे डर है शासन्य विद्याले भी इंगलिस में को ले ही सडियंत्र का शिकार हो रही मेरी भाशा है अब भी वक्त हैं और आखरी वक्त हैं 20 लेटर पर लेटी मेरी भाशा है केसे एक राष्ट अपनी पहचान अपनी भाशा, अपनी संस्कृति गवाता है हर बार हम लोग हिंदी दिवस मनाते उसमें संबोदन इंगलिस में करते आज मैं बस इतना करना चाहूंगा हम आजात हुएं लेकिन मेरी भाशा अभी भी गुलाम है मेरी भाशा को आजात करो मेरी संस्कति को आजात करो मेरी हिंदी को आजात करो जै हिंद जै भारत